हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम कक्षा चार के विषय पर्यावरण अध्ययन के सप्ताह बीस की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि उत्तरी दिल्ली नगर निगम के द्वारा दी गई है। बच्चों, आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है पाठ सत्रह, नंदिता मुंबई में। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। प्रश्न एक है, रिक्त स्थान भरिए। बच्चे, यहाँ पर शब्द है रिक्त स्थान भरने के लिए। उपचार, मुंबई, गंदा, बदबू, साफ सफाई। फर्स्ट है नंदिता अपनी माताजी का कराने आई थी, तो यहाँ पर लिखेंगे नंदिता मुंबई अपनी माताजी का उपचार कराने आई थी। नेक्स्ट है नंदिता के मामा के घर के पास का शौचालय था, कैसा था? गंदा, यहाँ पर लिखेंगे गंदा। वह उसमें से आ रही थी क्या? बदबू, तो यहाँ पर लिखेंगे बदबू। नंदिता की मामी पास की इमारत के घरों में बर्तन मांजती थी, वह करती थी, क्या करती थी? साफ सफाई, तो यहाँ पर बच्चों लिखेंगे साफ सफाई। अब है बच्चों प्रश्न नंबर दो, नंदिता ने बबलू के घर का नल बंद क्यों कर दिया? तो बच्चों आंसर है बबलू के घर में नंदिता ने नल बंद कर दिया क्योंकि बबलू टीवी देखने के लिए बैठ गया था और नल से पानी बेकार बह रहा था। नेक्स्ट है नीचे दी गई पहेली को सुलझाएं। बड़ी इमारत में हूँ लगती, लोहे के पिंजरे के जैसी दिखती, पंखा बल्ब और घंटी भी है लगी, बस बटन दबाओ ऊपर मंजिल पर पहुंच जाओ। तो बच्चों आंसर है लिफ्ट। अब बच्चों यहाँ पर आप चित्र देख रहे हैं, निम्न प्रश्नों के उत्तर देने हैं। अब इन चित्रों को देखकर उपरोक्त चित्र में क्या दर्शाया गया है, तो क्या दिखाया गया है यहाँ पर बच्चों? यहाँ नल है और पानी भरा जा रहा है और यहाँ पर बच्चों इतनी सारी महिलाएं हैं जो कि आपस में झगड़ा कर रही हैं पानी के लिए। तो बच्चों आंसर है इस चित्र में पानी भरने के लिए झगड़ा दर्शाया गया है। नेक्स्ट है यह परिस्थिति नंदिता के गांव से कैसे अलग है? तो बच्चों आंसर है नंदिता के गांव में पानी के लिए झगड़े नहीं होते, वहां पानी नदी या तालाब से लाया जाता है। नेक्स्ट है इस समस्या को दूर करने हेतु अपने सुझाव दीजिए। आंसर है पानी भरने के लिए सभी को अपनी बारी का इंतजार करना चाहिए और लाइन में खड़े होकर पानी भरना चाहिए। क्वेश्चन है क्या आप यह बता सकते हैं कि निम्न दिए गए दोनों चित्रों कै व ख में से नंदिता के मामा का घर कौन सा है, वह बड़ी इमारत वाला घर कौन सा है? तो बच्चों यहाँ पर यह है चित्र कै, तो बच्चों ये क्या है? ये नंदिता के मामा का घर है और चित्र ख में बच्चों ये बड़ी इमारत वाला घर है जहाँ पर उसकी मामी जो है झाड़ू बर्तन का काम करती थी। तो इसका आंसर है चित्र क में नंदिता के मामा का घर दिखाया गया है, वह चित्र ख में बड़ी इमारत वाला घर दिखाया गया है। जीवन कौशल, संतुलित आहार, ऊर्जा देने वाले भोजन। हम विभिन्न प्रकार का भोजन करते हैं, लेकिन सभी प्रकार के भोजन में सभी पोषक तत्व नहीं पाए जाते हैं। संतुलित आहार वह आहार है जिसमें स्वस्थ शरीर और मन के लिए हर आवश्यक पोषक तत्व सही मात्रा में होता है। तो बच्चों, यहाँ पर है भोजन के प्रकार। ऊर्जा देने वाले भोजन, सुरक्षात्मक भोजन और शरीर सौष्ठव भोजन। इट मीन्स शरीर का निर्माण करने वाले भोजन। वे खाद्य पदार्थ जो हमें ऊर्जा प्रदान करते हैं, ऊर्जा देने वाले भोजन कहलाते हैं। उदाहरण के लिए रोटी, चावल, आलू, केला, अंडे, सूखे मेवे आदि। ये सभी क्या हैं? ऊर्जा देने वाले भोजन हैं। अब है बच्चों क्रियाकलाप वन। अपने नाश्ते में ऊर्जा देने वाले किसी एक भोजन को शामिल करें। अपने भोजन की तस्वीर लें और अपने अध्यापक के साथ साझा करें। तो बच्चों आप इस तरीके से, जैसे कि यहाँ पर क्या है, ये ब्रेड है बच्चों, अंडा है और बच्चों ये है कॉफ़ी। तो बच्चों आप इस तरीके से किसी भी भोजन की जो कि आपको ऊर्जा प्रदान करता है उसकी पिक्चर यहाँ ड्रॉ करेंगे और इसकी पिक्चर अपने टीचर को सेंड करेंगे। अब बच्चों क्रियाकलाप दो है, अपने घर में उपलब्ध ऊर्जा देने वाले किन्हीं पांच खाद्य पदार्थों की सूची बनाइए। तो बच्चों यहाँ पर आप उन खाद्य पदार्थों को लिखेंगे जो कि ऊर्जा देते हैं और जो आपके घर पर उपलब्ध हैं, जैसे कि अंडे, पनीर, दूध, फल, सब्जियाँ। क्रियाकलाप थ्री है भूमिका निभाने की गतिविधि। अपने आप को ऊर्जा देने वाला भोजन समझें। अपना महत्व बताते हुए एक मिनट का वीडियो बनाएं। बच्चों जैसे कि कोई भी आप पदार्थ ले लेंगे, भोज्य पदार्थ, जैसे कि अंडा, केला, कॉफ़ी या कुछ भी आप अपने आप को समझ सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर है एग्जाम्पल है, मैं एक अंडा हूँ, मैं सबको ताकत प्रदान करता हूँ, मैं शरीर को स्वस्थ व मजबूत रखने में मदद करता हूँ। संस्कार शाला, छोटी छोटी पर बड़ी बातें। गुस्सा इंसान के विवेक को मार देता है, इसीलिए प्रेम से रहें। खाने पीने में आज आप लेंगे सप्ताह में कम से कम एक दिन हल्दी तथा अदरक वाला दूध बनाकर सेवन करें। यह सर्दी से बचाव करता है और रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। गतिविधि में वायु प्रदूषण से बचने के लिए तथा वायु प्रदूषण कम करने का प्रयास करें और अपने किए गए प्रयास का एक वीडियो बनाकर अपने अध्यापक को भेजें। खेल है बच्चों, कोई भी खेल जो घर के अंदर खेला जा सके वह खेलेंगे आप। दैनिक दिनचर्या, निम्नलिखित आदतों को अपनी दिनचर्या में शामिल करें। अपने माता-पिता का अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। अपने दांतों को दिन में दो बार ब्रश करें। प्रतिदिन स्नान करें, खूब पानी पिएं और संतुलित आहार लें। अपने चेहरे को छूने से बचें और अपने हाथों को बार-बार धोएं। अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। जो यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.